तो जी हाँ स्टूडेंट्स, इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे CA Foundation और CA इंटरमीडिएट जनवरी 2025 RTP और MTP से रिलेटेड सारा डाउट आपका क्लियर कर देंगे। जो भी बच्चे फर्स्ट टाइम एग्जाम देने जाते हैं उनके मन में ये डाउट रहता है, RTP कहते किसको है, MTP कहते किसको, RTP और MTP कब रिलीज होगा। देखो, पहले फाउंडेशन का दो पेपर का ही सिर्फ RTP रिलीज होता था, लेकिन सितंबर 2024 से चारों पेपर का RTP रिलीज हो रहा है, यानी कि जनवरी 2025 में भी चारों पेपर का RTP देखने को मिल जाएगा CA Foundation का। इसके बाद CA इंटरमीडिएट का जनवरी 2025 में छह पेपर का RTP आएगा। RTP का मतलब होता है रिवीजन टेस्ट पेपर, यानी कि सारे चैप्टर में से जो भी इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन होता है, किस टाइप का पूछ सकता है एग्जाम में, उस टाइप से RTP को बनाया जाता है। इसके अलावा कुछ भी अमेंड होता है वो सब चीजें RTP में लिखा होता है, यानी कि हर एक चैप्टर को टच किया जाता है RTP में। आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो रहा हो। क्या ये पेपर पैटर्न होता है? जिसका जवाब है जी नहीं बच्चों, RTP पेपर पैटर्न नहीं होता। इसमें से डायरेक्टली इनडायरेक्टली 10 से 15 नंबर का क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, इसीलिए हमें RTP को इग्नोर नहीं करना चाहिए। तो पेपर पैटर्न कैसे पता चले? MTP से, यानी कि मॉक टेस्ट पेपर से हमें एग्जाम का पेपर पैटर्न को पता चलता है, यानी कि हमें मॉक टेस्ट को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। 10 से 15 नंबर का कभी-कभी क्वेश्चन डायरेक्टली इनडायरेक्टली देखने को मिल जाता है। तो हर एक अटेम्प्ट में हर एक पेपर का एक एक RTP रिलीज होता है और MTP दो दो रिलीज होता है। कितना? दो दो। आप चाहो तो RTP को तो नॉर्मल डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हो, लेकिन MTP के पास आपके पास दो ऑप्शन होगा, या तो फिजिकल फॉर्म में रीजनल ब्रांच पे जा करके आप मॉक टेस्ट का एग्जाम दीजिए, या नहीं तो वर्चुअल। वर्चुअल देने के लिए कुछ करने का जरूरत है नहीं, क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना है, सॉल्व करना है और सजेस्टेड आंसर शीट 48 आवर्स के बाद रिलीज हो जाएगा। खुद का परफॉर्मेंस खुद से चेक करना है, सिंपल सा बात है। डाउट आ सकता है कि फिजिकल मोड में कैसे दे, जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा तब जानेंगे। अभी इस चीज के बारे में जानते ही नहीं, क्योंकि उस समय हमको रजिस्ट्रेशन करके बताना होगा, क्योंकि अभी तो कर नहीं सकते। इसीलिए बच्चों बोले अगर आपको फिजिकल मोड में देना है, बस इंतजार कर लेना ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। ऊपर में न्यू स्कीम पे क्लिक करना है, यहाँ पे रिवीजन टेस्ट पेपर शो करेगा, उस पे क्लिक करना है। जैसे ही रिवीजन टेस्ट पेपर पे क्लिक करते हो उसके बाद क्या आपके सामने फाउंडेशन और इंटरमीडिएट आएगा। तो फाउंडेशन का अभी जून 2024, सितंबर 2024, तो जो सिलेबस था जून 2024 का वही सिलेबस था सितंबर 2024 का, और सेम सिलेबस होने वाला है जनवरी 2025 का। यानी कि हमें RTP को प्रैक्टिस करने के लिए इग्नोर नहीं करना चाहिए। जून 2024 का RTP को देखो, सितंबर 2024 का, अभी जनवरी 2025 का RTP को रिलीज नहीं किया गया है, कब रिलीज होगा इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में जान लेते हैं। इसके अलावा सीए इंटरमीडिएट वाले, सीए इंटरमीडिएट का भी सिलेबस में कुछ भी चीज चेंज नहीं हुआ है, तो आपको भी देखना होगा मई 2024 का, इसके अलावा सितंबर 2024 का प्लीज RTP को देख लीजिए। इसके अलावा जब जनवरी 2025 का RTP रिलीज होगा तो उसको देख लीजिएगा। सिंपल सा बात है। आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। तो प्लीज बच्चों RTP को अभी रिलीज नहीं किया गया है जनवरी 2025 का, लेकिन आप लोग पुराना RTP को देख सकते हो, इग्नोर नहीं करना। बहुत सारे ऐसे बच्चे को लग सकता है कि हम पुराना RTP को क्यों इग्नोर करें। अरे भाई मेरे पुराने में से भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा था, आपको पता चल जाएगा। तो प्लीज बच्चों RTP को इग्नोर नहीं करना चाहिए। वैसे भी अगर आपको एग्जाम पास करना है तो आपको पिछले 3-4 अटेम्प्ट का RTP और MTP और PYQ को सॉल्व करना ही पड़ता है। सिंपल सा बात। अगर आप लोग ज्यादा बोलोगे तो मैं 4 नवंबर के डेट में RTP को शेयर करवा दूंगा। पुराना जितना सारा RTP है, अगर आप इस वीडियो को लेट से देख रहे थे कोई बात नहीं, 4 नवंबर के डेट में टेलीग्राम चैनल पे जाओगे तो आपको RTP पुराना मिल जाएगा। वैसे मैंने डाउनलोड करना बता रखा है, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया MTP से रिलेटेड, एक भी नोटिफिकेशन नहीं आया। दो सीरीज होगा, MTP series 1 and series 2 से रिलेटेड। तो आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो रहा होगा। कब तक MTP सीरीज स्टार्ट हो सकता है, एक रफली आइडिया बता दीजिए, जिससे हम लोग उस हिसाब से अपना प्रिपरेशन करें और MTP को सही समय पे हम लोग दें। तो आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, मेरे हिसाब से RTP को रिलीज नवंबर के मंथ में किया जाएगा। कब किया जाएगा RTP को रिलीज? इसी मंथ में RTP रिलीज हो सकता है। सबसे पहले RTP आता, उसके बाद MTP आता। आई होप कि आपका डाउट क्लियर हो गया। तो नवंबर के मंथ में RTP को रिलीज कर दिया जाएगा। एक बार फिर से बोल रहा हूं, उसके बाद जब भी रिलीज हो उसके बाद ही MTP होगा। MTP का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले RTP आएगा, इसके बाद MTP, MTP नवंबर मिड से या नहीं तो नवंबर लास्ट से स्टार्ट हो सकता है जनवरी 2025 का। रफली आपको आइडिया लग गया, इस हिसाब से आप लोग पढ़ाई कीजिए। RTP को पुराना आप लोग देख सकते हो और MTP को भी अभी कितना कुछ है करने के लिए। मई जून 2024 का MTP, इसके बाद सितंबर 2024 का MTP, syllabus तो कुछ भी चेंज नहीं है। तो आप देखो ना, दो दो सीरीज है, मतलब MTP दो दो सीरीज है, तो उस दोनों को कैसे MTP को डाउनलोड करना, बीओएस नॉलेज पोर्टल या नहीं तो ICAI BOS एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, उसी ऐप के थ्रू आप लोग MTP को डाउनलोड कर सकते हो। ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में MTP भी लिख दीजिएगा, तो मैं पुराना MTP को 4 नवंबर के डेट में शेयर करवा दूंगा Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे, CA Foundation and CA intermediate का। ज्यादा कमेंट करोगे तभी शेयर हो पाएगा। तो टेलीग्राम पे सर्च करना है Chartered Studies, या इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत सारे बच्चे CA इंटरमीडिएट सितंबर 2024 में Chartered Studies के टेस्ट सीरीज से पास किए। कुछ बच्चे आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। दो AIR हमारे पास आया, AIR 34 और I R forty six. तो हम लोग ए I R को लैपटॉप भी देने वाले हैं, जब उसका वीडियो रिलीज होगा कुछ दिन में, जब आपको पता चल जाएगा। इसके अलावा बच्चों हमारे फाउंडेशन वाले भी बच्चे किसी से कम नहीं थे, फाउंडेशन का भी अच्छा रिजल्ट रहा Chartered Studies टेस्ट सीरीज का। अगर आप लोग Chartered Studies के टेस्ट सीरीज में इनरोल करना चाहते हो, अभी 40% का डिस्काउंट चल रहा है, देर नहीं करना है बच्चों, जल्द से जल्द इनरोल कीजिए Chartered Studies के टेस्ट सीरीज में। और हाँ, सभी बच्चों को कॉन्ग्रेचुलेसन जो लोग पास कर गए।
पे लिखना है W W dot Chartered Studies dot in official website पे आना। जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे उसके बाद विजिट टेस्ट सीरीज पोर्टल पे क्लिक करना है।
देखो बच्चों, अभी समय अगर आपको जनवरी 2025 का फाउंडेशन और इंटरमीडिएट का एग्जाम देना है, Chapterwise tests सीरीज ले लीजिए। अभी इतना समय है कि आप लोग Chapterwise tests सीरीज में अपीयर कर सकते हो। आगे चल करके यहाँ पे टेस्ट सीरीज पोर्टल होगा, वहां पे क्लिक करना है। और हाँ, Chartered Studies के टेस्ट सीरीज से सितंबर 2024 में A I R forty six all India rank है इंटरमीडिएट से। और इतना ही नहीं, अभी दिवाली कूपन कोड चल रहा है, नवंबर 5 नवंबर तक वैलिड है, 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ए I R thirty four भी है। तो आपको देर नहीं करना है, चैप्टर वाइज है, यूनिट वाइज है, फास्ट ट्रैक है, सभी में आपको कूपन कोड यूज करना है। दिवाली का DIW40 सीधा का सीधा फ्लैट 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। और हाँ, जो भी टेस्ट सीरीज ले रहे हो इसमें गाइडेंस सेशन बिल्कुल फ्री में, MTP बैच बिल्कुल फ्री में। इसके अलावा बच्चे पास करोगे आपके घर पे ट्रॉफी मेडल, यानी कि 500 से 600 रुपया का हम लोग गिफ्ट ही प्रोवाइड कर देते हैं। वैसे बच्चे जो टेस्ट सीरीज लेने के बाद हजार बारह सौ रुपया इन्वेस्ट करने के बाद अगर टेस्ट नहीं देना चाहते तो प्लीज परचेज मत करना, इनरोल मत करना, फालतू का पैसा आपके पास नहीं, प्लीज मत बर्बाद करो। अगर आपको टेस्ट देना है, कम से कम 70 टू 80% टेस्ट देना चाहते हो, पास करना चाहते हो, तभी इनरोल करना टेस्ट सीरीज में। आप टेस्ट ही नहीं दे रहे हो फिर क्या ही हो सकता, तो बिना मतलब का पैसा नहीं इन्वेस्ट करना प्लीज बच्चों, आपके लिए बोल रहे हैं। अगर आपको टेस्ट देना है तो ही टेस्ट सीरीज में इनरोल कीजिएगा, शो ऑफ करने के लिए नहीं इनरोल करना है। एमसीक्यू का रिजल्ट तो विद इन अ सेकेंड मिल जाएगा, रैंकर लिस्ट भी रहेगा वहां पे। इसके अलावा 2 से 3 दिन के अंदर में पेपर चेक होकर के मिल जाएगा। डायरेक्ट Enrollment का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, हेल्पलाइन नंबर, व्हाट्सअप नंबर भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्द से जल्द इनरोल कीजिए और टेस्ट सीरीज का वैलिडिटी जब तक आपका एग्जाम समाप्त नहीं होता तब तक रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।